हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Padho India पर। आज इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा चार की सप्ताह 25 की सामाजिक अध्ययन की वर्कशीट और इसमें हम करेंगे पाठ भारत की नदियां और उनके मैदान। चलिए शुरू करते हैं इस वर्कशीट को हल करना। प्रश्न एक देखिए, हिमालय पर्वत से निकलने वाली किन्हीं चार नदियों के नाम लिखिए। वो चार नदियां हैं गंगा, यमुना, सतलुज, झेलम। ये नदियां हिमालय पर्वत से निकलती हैं। प्रश्न दो, अधिकतर खेती नदियों के आसपास की भूमि पर क्यों की जाती है? बच्चों, पहाड़ों से उतरकर नदियां मैदानों में अपने साथ लाई मिट्टी और रेत को किनारों पर जमा करने लगती हैं। यह मिट्टी अधिक उपजाऊ हो जाती है, इसीलिए अधिकतर खेती नदियों के आसपास की भूमि पर की जाती है। प्रश्न तीन में रिक्त स्थान भरने हैं। क, सिंधु नदी भारत और पाकिस्तान से होकर बहती है। ख, नदियों द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी के जमाव से मैदानों का निर्माण होता है। ग, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, महानदी दक्षिण भारत की प्रमुख नदियां हैं। घ, झेलम, चेनाब, रावी, व्यास, सतलुज पंजाब में बहने वाली पांच नदियां हैं। बहुत अधिक रासायनिक उर्वरकों के इस्तेमाल से खेती में नुकसान होता है। प्रश्न चार में सही मिलान करना है। गंगा नदी इलाहाबाद और वाराणसी से होकर के गुजरती है। यमुना नदी के किनारे दिल्ली और आगरा शहर हैं। गोदावरी नदी के किनारे नासिक शहर है और सतलुज नदी पर भाखड़ा नानगल बांध बना हुआ है। प्रश्न पाँच देखिए, नदियों से होने वाले कोई चार लाभ लिखिए। बच्चों, नदियां उपजाऊ मिट्टी लेकर आती हैं। नदियों के पानी से बिजली बनाई जाती है, जिसको कि हम पन बिजली कहते हैं। नदियों का पानी पशुओं के पीने के काम आता है और इनके पानी से खेतों में सिंचाई की जाती है। प्रश्न छः देखिए, दिल्ली में बहने वाली यमुना नदी का जल स्वच्छ यानी साफ नहीं है। यमुना नदी में जल प्रदूषण के कोई तीन कारण लिखिए। यहाँ पर आपको बताना है कि यमुना नदी का जल गंदा क्यों हो जाता है। पहला कारण है फैक्ट्रियों का गंदा पानी यमुना नदी में बहा देते हैं। दूसरा कारण है घरों का गंदा पानी बहा देते हैं और लोग इसमें कूड़ा भी फेंक देते हैं। बच्चों, यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट खत्म होती है। अन्य विषयों की वर्कशीट के उत्तर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।